पहले तीज, फिर रक्षाबंधन और अब आ रही है janmashtami. देश में त्योहारी सीजन शुरू हो चुका है। पाकिस्तान से आई seema haider खुद को भारतीय परिवेश में ढलता हुआ दिखा रही है। वो भी हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाती है तो कभी चंद्रयान की कामयाबी पर जश्न मनाती है। seema haider खुद को सनातनी परंपरा से जोड़ने की कोशिश करती है और ये दिखाने के लिए वो वीडियोस भी बनाती है। अब janmashtami आ रही है तो seema haider ने इसकी भी तैयारी कर ली है। देश में कई लोग janmashtami छह सितंबर को मना रहे हैं तो कई लोग सात सितंबर को। seema haider ने बताया कि वो सात सितंबर को janmashtami मनाएगी। seema ये भी कहती हैं कि ससुराल में उसके ये पहली janmashtami है और इसे वो बड़े ही धूमधाम के साथ मनाएगी। इसके साथ ही हमेशा की तरह वो janmashtami सेलिब्रेशन के वीडियो भी सोशल मीडिया पर शेयर करेंगी। seema sachin के साथ शादी का दावा करती हैं और हिंदू धर्म अपनाने की बात भी कहती हैं। उसका कहना है कि सनातन धर्म में आने के बाद वो हर त्योहार उत्साह के साथ मनाती हैं। जब से seema haider पाकिस्तान से भारत पहुंची तब से भारत क्या पूरे पाकिस्तान में उसके चर्चे हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर seema और सचिन की प्रेम कहानी के खूब चर्चे हैं। seema haider पर जासूस होने के शक के चलते कई लोग उसके खिलाफ हैं, तो वहीं seema haider ने जिस तरह भारत आने के बाद खुद को भारतीय परिवेश में ढाला, उससे कई लोगों की सहानुभूति उसके साथ है और वो उसका समर्थन भी कर रहे हैं। जांच एजेंसियां पड़ताल में लगी हैं। हालांकि अभी तक उसके खिलाफ कुछ पुख्ता सबूत नहीं मिले, लेकिन भारत में ही कई लोगों को उसके यहाँ पर रहने पर ऐतराज है। इससे पहले seema haider भारत में तुलसी पूजा, एकादशी व्रत, नाग पंचमी और रक्षाबंधन का त्योहार भी मना चुकी है। उसके वकील ए पी सिंह रक्षाबंधन पर seema के घर आए थे और seema से राखी बंधवाई थी। seema ने तीज का वीडियो भी शेयर किया। त्योहार के मौके पर उसके सोलह श्रृंगार के कई वीडियो भी सामने आ चुके हैं। seema haider लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। आए दिन वो किसी न किसी बात को लेकर सोशल मीडिया पर छाई रहती हैं। उसकी कोशिश रहती है कि वो हर बार भारतीय लोगों के साथ खुद को जोड़े। वो ये भी दिखाती है कि वो किस तरीके से हिंदू संस्कृति के रंग में रंग गई है। यह पहली बार नहीं है जब seema haider का इस तरह का अंदाज सामने आया हो। पंद्रह अगस्त के दिन भी seema ने तिरंगे वाली साड़ी पहनी थी। तो अब seema ने janmashtami की तैयारी भी कर ली है। janmashtami के मौके पर सचिन ने seema को भगवान कृष्ण की मूर्ति का गिफ्ट भी किया। तो इस तरह seema अब कान्हा के आशीर्वाद की कामना कर रही है।